Hello friend, welcome to new updates. Friend, RRB Kolkata द्वारा जूनियर इंजीनियर डीएमएस के joining letter आना स्टार्ट हो गया है। ये joining letter by registered mail द्वारा जारी किया जा रहा है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, डीएमएस की पोस्ट Non Safety Category में आती है, लेकिन 50% पोस्ट कटिंग जो साउथ ईस्टर्न Railway द्वारा जारी किया गया है आज के डेट में, वो इस पे कोई इफेक्ट नहीं करेगी और जैसे अपकमिंग एग्जाम जैसे NTPC Group D पर भी कोई इफेक्ट नहीं डालेगी। सो फ्रेंड, Railway जॉब की अपडेट एंड Notifications के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड, ये रहा डीएमएस पोस्ट जो RRB kolkata द्वारा जूनियर इंजीनियर का joining letter by registered mail द्वारा जारी किया गया है। इस पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे एक 7 पेज का अटैचमेंट लेटर है। इसमें सारे टर्म्स एंड कंडीशन और साथ ही अटैचमेंट इंडेमनिटी बॉन्ड जो भी डॉक्यूमेंट बनवाने होते हैं वो आपको बनवाना है। ये डॉक्यूमेंट बनवाने के बाद आपको रजिस्टर्ड मेल पे, जिस मेल से आपको ये joining letter आई है उसी पे आपको 15/7/2020 तक अपलोड करनी होगी। ये अटैचमेंट लेटर आप हमारे यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप ये अटैचमेंट लेटर यहाँ पे भी देख सकते हैं। ये रहा अटैचमेंट लेटर जो RRB kolkata द्वारा जारी किया गया है। ये रहा 7 पेज का अटैचमेंट लेटर जो उस मेल पे जारी किया गया है। ये आप हमारे यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं। साउथ ईस्टर्न Railway द्वारा एक और ऑफिशियल अपडेट जारी किया गया है। ये official update surrendering of 50% of vacancy of Non Safety Category, जो भी Non Safety Category के अंदर पोस्ट आती है उसको सरेंडर करने के विषय में है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, साउथ ईस्टर्न Railway के अंतर्गत RRB kolkata, मालदा ये सारे जोन आती है और यहाँ पे 50% वैकेंसी को सरेंडर करने के बाद कही गई है, जो कि Non Safety Category के अंतर्गत ये pdf जारी किया गया है। जितने भी Non Safety Category पोस्ट है ये सारे जारी किया गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डिफरेंट कैटेगरी डिफरेंट पोस्ट है। इसमें सारे पोस्ट जो सरेंडर किए गए हैं उसके बारे में डिस्कशन किया गया है। इसमें टोटल जो Post Surrender किए गए हैं उसकी संख्या 3681 है। मिनिस्ट्री ऑफ Railway द्वारा Post Surrendering की बात और फ्रीजिंग की बात कही गई है, लेकिन जो भी अपकमिंग एग्जाम जैसे NTPC Group D इस पर कोई इफेक्ट नहीं होगी, जैसा कि Railway द्वारा जारी नोटिस में क्लियर किया गया है। लेकिन जो भी वैकेंसी है जो Non Safety Category के अंतर्गत आती है उस पर कटौती की जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं ये लेटर ऑफिशियल जारी किया गया है। उस नोटिस के अगेंस्ट मिनिस्ट्री ऑफ Railway द्वारा एक ट्वीट जारी किया गया है। इसमें आप लोग देख सकते हैं जो भी सेफ्टी कैटेगरी के पोस्ट आते हैं उसको सरेंडर नहीं किया जा सकता है। जैसा जेई, एएलपी टेक्नीशियन के बहुत सारे पोस्ट सेफ्टी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं, लेकिन रिव्यू सिर्फ Non Safety Category के वेकेंट पोस्ट के लिए किया जाएगा। और उसके नीचे आप लोग देख सकते हैं all ongoing recruitment drives for selection against different category of post will be continued as usual. जितना भी जेई, एएलपी टेक्नीशियन और Group D या NTPC या अपकमिंग एग्जाम जैसे Group D, ये सारे एग्जाम कंटिन्यू एज रहेंगे, इस पर कोई इसका इफेक्ट नहीं होगा। सो फ्रेंड, Railway जॉब की अपडेट एंड Notifications के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।